मानव आंथ जतिल है जबकि रिसक चल रही है ये स्पष्ट लगता है कि आंथ माइक्रोबायों पूरे शरीर के स्वास्थे को प्रभावित करता है एक स्वस्थ आंथ से हमें मिलता है स्ट्रॉंग इम्यून सिस्टम हेल्दी हाट हेल्दी माइंड और आईए जानते हैं गट क्या है हमारे शरीर में बहुत से और्गन और अंग है जो अलग-अलग काम करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे शरीर में दो मस्तिश्ख होते हैं जी हाँ हम बात कर रहे हैं Intestine, gut, meaning in Hindi यानी आंथ की. गट को विज्ञान दूसरे मस्तिश्खी मानता है. ऐसा इसलिए क्योंकि गट को काम करने के लिए मस्तिश्ख के निर्देश की आवश्यक्ता नहीं होती. आंथ हमारे शरीर के उन और्गन में से एक है, जिसके जरा से बिगड़ने पर हम बहुत बड़ी मुसीवतों में फंस जाते हैं. आप शायद यह भी ना जानते हों कि आंथ एक नहीं बलकी दो होती है. इनमे से एक गट आपके शरीर के अंदर सभी पोशक तत्वों अवशोशित करती है, तो वहीं दूसरी आंथ पानी को अवशोशित करने का काम करती है. अच्छे गट के लिए क्या खाना चाहिए? प्रोबायोटिक्स और प्रिबायोटिक्स के मिश्रन के साथ अपने पाचन तंत्र में स्वस्थ बैक्टीरिया को पोशन दे. यदि आप एक स्वस्थ आंथ चाहते हैं, तो आपको इसे अच्छी तरह से खिलाना होगा. प्रिबायोटिक्स और प्रोबायोटिक्स रिच डाइप ले. दही एक प्रोबायोटिक्स है जो दूद के फर्मेंटेशन के बाद बनता है. इसमें बैक्टीरियल स्ट्रेन लेक्टोबैसिलिस होता है जो आंथ में अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ावा देने में मदद करता है और पाचन में सहायता करता है. प्रोबायोटिक्स आंत को बहतर बनाने में मदद करते हैं, इस प्रकार उचित पाचन में सहायता करते हैं फल और सबजियों में फाइबर होता है जो हमारी आतों के लिए बहुत फायदेमंद होता है फाइबर डाइट लेने से पेट साफ होने में आसानी होती है कुल मिलाकर, लक्षे ये सुनिष्चित करना होना चाहिए कि आपके आहार में एक अच्छा संतुलन है शब, आंत माइक्रोबायोम, आपकी आंतों में रहने वाले सुक्ष्ण जीवों को कहते है प्रत्येक व्यक्ति के पाचन तंत्र में लगभग 200 विभिन प्रजातिया के बैक्तीरिया होते हैं कुछ सुक्षम जीव हमारे स्वास्थे के लिए हानिकारक हैं, लेकिन कई अविश्वस्णिय रूप से पाय देमंध है और स्वस्थ शरीर के लिए भी आवश्यक है पिछले कुछ सालों की रिसच में आंत्स्वास्थय और प्रतिरक्षा प्रनाली, मान्सिक स्वास्थय और कैंसर के बीच संबंध पाया गया है एक अस्वस्थ आंत के 7 संकेत 1. पेट खराब होना पेट की गरबड़ी एक अस्वस्थ आंत का संकेत हो सकता है। उनमें गैस, सूजन और कब्ज शामिल है। 2. हाई शुगर डायेट, उच्छ चीनी आहां। प्रोसेस्ट फूड और अड़ेट शुगर आपके आंत में अच्छे, बैक्टीरिया और विविद्दा की मात्रा को कम कर सकता है। रिसक से पता चलता है कि इससे पूरे शरीर में सूजन बढ़ सकती है। सूजन से कैंसर सहित कई बीमारियों हो सकती है। 3. शरीर का वजन अचानक काम या ज्यादा होना अपने आहार या व्यायाम की आदतों को बदलने के बिना वजन बढ़ाना या कम करना एक अस्वास्थिकर आंत का संकेत हो सकता है। शोटे आंतों के जीवानु अतिव्रिद्धी, एसाइबियो, के कारण वजन कम हो सकता है। दूसरी ओर, वजन बढ़ना इंसुलिन प्रतिरोत या सूजन में व्रिद्धी के कारण हो सकता है। 4. नींड की गरबड़ी या लगातार थकान। रिसर्च से पता चलता है कि आंत के बैक्टीरिया में असंतुलन अधूरी नींड और कम नींड की कमी से जुड़ा हो सकता है, जिससे पुरे शरीर में थकान रहती है। हालाकि इसका कारण स्पष्ट नहीं है, ये सूजन और मानसिक स्वास्थे से जुड़ा हुआ प्रतीत होता है। 5. तवचा, खाल में जलन। सोरायसिस जैसी तवचा की प्रबलम, आंत में मौजूर बैक्टीरिया के प्रकार से संबंधित हो सकती है। हेल्दी बैक्टीरिया की कमी शरीर की प्रतिरक्षा प्रनाली, इम्यूनिती को प्रभावित कर सकती है। 6. ओटो अम्यून कंडिशन्स कई रिसर्च में आंत और प्रतिरक्षा प्रनाली के बीच संबंध पाया गया है। एक अस्वस्थ या बीमार आंत प्रनाली गत सूजन को बढ़ा सकती है और प्रतिरक्षा प्रनाली, इम्यून सिस्टम के उचित कामकाच को बदल सकती है। इससे ओटो इम्यून बीमारिया हो सकती है, जहां शरीर हानिकारक आक्रमनकारियों के बजाए खुद पर हमला करता है। इसका एक उदाहरन है कैंसर। 7. Food Intolerances Research से पता चलता है कि Lactose Tolerance की तरह Food Tolerance, आंट में बैक्टीरिया की खराब गुनवत्ता के कारण हो सकती है। इस प्रॉबलम में हमें सिर्फ कुछ खाने की चीजों को हजम करने में प्रॉबलम आती है जैसे कुछ लोगों को दूध हजम नहीं होता और गैस बनता है। 5 चीजे जो आप अपने पेट के स्वास्थे के लिए कर सकते हैं। 1. अपने तनाव के स्थर को कम करे। तनाव या टेंशन के पुराने उच्च स्थर आपके पूरे शरीर पर खतरनाक है, जिसमें आपकी आंथ भी शामिल है। तनाव को कम करने के कुछ तरीकों में चलना और ध्यान करना शामिल हो सकता है। 2. परियाप्त, कम्प्लीट नींद ले। पूरी नींद या क्वालिटी की नींद नहीं मिलने से आपके आंथ के स्वास्थे पर गंबीर प्रभाव पर सकता है, जो बदले में शरीर की अन्य परिशानियों को बढ़ा देती है। प्रती रात कम से कम 7-8 घंटे की निर्बाद मीन प्राप्ट करने को प्राथमिक्ता देने की कोशिश करें। 3. धीरे-धीरे खाएं। अपने भोजन को अच्छी तरह से चबाना और अपने भोजन को अधिक धीरे-धीरे खाने से मोटापा और शुगर विक्सित होने की संभावना कम हो सकती है, जबकि आपको भोजन को अच्छी तरह से हजम करने में भी मदद मिलती है. 4. हाइड्रेटेड रहे बहुत सारा पानी पीने से आंत में बैक्टीरिया की बरती विविद्ता से जोड़ा जा सकता है, हाला कि पानी का स्रोध भी मायने रखता है. हाइड्रेटेड रहने से आपके स्वास्थे को समगर रूप से लाब होता है और कबज को रोपने में मदद मिल सकती है. ये एक स्व प्रिबाउटिक या प्रोबाउटिक ले जबकि रिसर्च जारी है, अपने खाने में प्रिबाउटिक या प्रोबाउटिक जोड़ने से आपके आंत के स्वास्थे को बहतर बनाने में मदद मिल सकती है. प्रिबाउटिक्स आंत में लाबकारी बैक्टीरिया के विकास को ब यधी आपने इस channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो क्रिपया इस तरह के अधिक स्वस्थ वीडियो प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब पर क्लिक करें अगले वीडियो तक स्वस्थ रहें, फिट रहें सब्सक्राइब